Sir Gordon, sir ये गॉर्डन और वॉल्डर क्या है, किसी का नेम है। और इंडिया के अंदर फाइनेंशियल मैनेजमेंट देखो जितने भी चीज़ें इंप्लीमेंट हुई है वो कहीं ना कहीं हम बाहर से पहले देखते हैं किसने क्या थ्योरी दिया, उसी के ऊपर चलते जाते हैं। इंडियन ने भी बहुत सारे थ्योरी दिए हुए हैं, लेकिन हमारे सिलेबस का पार्ट वो नहीं है। गॉर्डन किसी का नाम है, उन्होंने एक बताया, क्या बताया सर, आपको मार्केट प्राइस अगर निकालना हो ना तो कैसे निकालेंगे, अर्निंग लिखिए, वन माइनस में बी रखिए। सर यहाँ पे बी क्या है अभी देखेंगे, के अपॉन में minus one minus B R. कहते थे पी मार्केट प्राइस होगा, ई होगा अर्निंग पर शेयर और आपका बी होगा retention ratio. Sir retention ratio क्या होता है, रिटेंशन रेशो वन माइनस में पे आउट रेशो। अब सर पे आउट रेशो क्या होता है, पे आउट रेशो डिविडेंड रेशो को ही कहते हैं, जैसे कि पहले पॉइंट में देखा था हमने, यानी डीपी रेशो। पे आउट क्या होता है सर, डीपी रेशो। एक में से डीपी रेशो माइनस कर लेंगे, रिटेंशन रेशो आ जाएगा। आर क्या है, rate of return, K cost of equity, B R क्या है, ग्रोथ रेट। बी आर को अलग अलग भी सॉल्व कर सकते हैं। बी आर का मतलब क्या है हमारा, बी रिटेंशन रेशो, और इनटू में आप क्या कर लोगे, सिंपल पता है आपको, आर रेट ऑफ रिटर्न। तो इसके बेसिस पे इनका मॉडल में एक चीज था सर, एक मॉडल के अंदर एक पॉइंट इन्होंने बताया कि हमारा मॉडल तभी कामयाब है, वो सारी बातें तो रहेंगी रहेंगी। एक पॉइंट और याद रखिएगा अजम्पशन में, इनके मॉडल में सर क्या अजम्पशन में मॉडल में याद रखना था कि के हमेशा ई जब बड़ा होगा ना जी से तभी हम कामयाब है, अदरवाइज हम बता नहीं सकते, प्रोडिक्शन नहीं कर सकते प्राइस बढ़ेगा या फिर घटेगा। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कब इसका ऑप्टिमाइज होगा, तो के हमारा ग्रेटर होना चाहिए जी से। सर ये थ्योरी के अंदर पूछा जाएगा, इससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे अब सीधा फॉर्मूले के बेसिस पे। फॉर्मूला फिर से देख लीजिए सर, फॉर्मूला क्या है हमारा, पी ई क्या है हमारा, earning one minus B, one minus B का मतलब अगर देखा जाए तो बी क्या है, रिटेंशन रेशो, और वन माइनस में बी अगर हम कर दें तो वन, और, और बी क्या है, वन माइनस में पे आउट रेशो, वन माइनस में भी क्वेश्चन करेंगे इंप्लीमेंट हो जाएगा। रेट ऑफ रिटर्न दे रखा है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी ग्रोथ दे रखा है। तो चलिए सर फॉर्मूला लिख लेते हैं, क्वेश्चन करते हैं, इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। जिन बच्चों के डाउट हैं, वीडियो मैंने अपलोड कर दिए हैं आपके कंटेंट सेक्शन के अंदर। सर इनका कहना था P is equal to, sir P is equal to E one minus B, E one minus में B divided by K E minus B R.
चलिए सर, पहला क्वेश्चन ये आपकी किताब आरपी रस्तोगी का क्वेश्चन है सर, ये आपकी किताब जो पीडीएफ नोट्स दे रखा है उसका क्वेश्चन है। The following information is available XYZ limited earning per share EPS E दस, यानी सर आपको ई दे दिया क्वेश्चन ने, बोर्ड पे ध्यान दीजिए दस। इसके बाद कहता है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, मतलब सर क्या है ये केई, केई कितने हमारे दस परसेंट। और एक बात ध्यान रखिएगा, पूछेंगे सर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा इंपॉर्टेंट है, तो बोलूंगा तीसरा एमएम वाला ज्यादा है, दूसरे वाला बड़ा कम एग्जाम में आता है। आगे कहता है क्वेश्चन में find out the market price of the share under different rate of return. कहता है कि भैया जब रेट हो हमारा आठ परसेंट तब भी मुझे जवाब दीजिएगा, और जब हमारा हो दस परसेंट तब भी जवाब देना है, और जब हो पंद्रह परसेंट तब भी जवाब देना है। मतलब पिछला ही क्वेश्चन हो गया। पे आउट रेशो कहता है sir dividend DP ratio, DPR मैं लिख रहा हूं इसको, डीपी रेशो कहता है कि जीरो परसेंट पे आप एक बार बताइए, एक बार फोर्टी परसेंट पे बताइए, एक बार एट्टी परसेंट पे बताइए, और एक बार हंड्रेड परसेंट पे बताइए। तो हम एक एक करके वही मॉडल जैसे पहले कर रहे थे वैसे करते जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। सर पहला पार्ट मैं क्या कर रहा हूं, रेट ले लेता हूं पहले आठ परसेंट और आठ परसेंट के हिसाब से सारे डीपीआर को कर देता हूं, ठीक है। तो P क्या है sir, P is equal to E क्या है सर दस, वन तो फॉर्मूले का पार्ट है, माइनस बी, बी क्या होता है हमारा रिटेंशन रेशो, यानी बी क्या होता है हमारा रिटेंशन रेशो, यानी वन में से क्या माइनस कर देंगे सर हम, pay out ratio, pay out ratio minus करेंगे तो रिटेंशन रेशो आएगा। तो सर यहाँ पे रिटेंशन रेशो देखा जाए ना तो हमारा अगर जीरो परसेंट डीपी रेशो है, मैं माइनस में कर दूं क्या, वन माइनस में क्या हमारा क्या था ये डीपीआर दे रखा है। अब ध्यान दीजिए मैं दोबारा समझा दूं, क्या कहता है, एक में से पे आउट रेशो, अब एक में से माइनस अगर आप जीरो परसेंट कर दो, क्योंकि पे आउट रेशो सर जीरो है, तो कितना बचेगा, एक ही बचेगा। एक में से पे आउट रेशो कर देंगे वन माइनस में zero percent divided by, divided कहता है केई, केई कितना लिया है हमने जीरो पॉइंट एट, नहीं sir zero point zero eight sir minus में बी आर, बी आर क्या है सर बी फोर हमारा अगेन रिटेंशन रेशो जो कि आ जाता है हमारा वन ले लूं इसको, बी वन ले लूं, ये जो है हमारा, चलिए मैं कर रहा हूं कर रहा हूं कर रहा हूं चिंता मत करिए। ये जो है ना ये है हमारा बी, क्योंकि बी क्या कहता था, रिटेंशन रेशो है। रिटेंशन रेशो क्या मिलता है हमारा, डीपी रेशो माइनस कर दो। सर डीपी रेशो अगर आप माइनस करोगे तो ये आएगा वन, तो आपके फॉर्मूले का पार्ट है ये वन, जो ये फॉर्मूले का पार्ट है हमारा वन क्या है हमारा सर, ये ध्यान दीजिए वन क्या है हमारा, ये फॉर्मूले का पार्ट है। अभी मुझे बहुत सारे कितने नौ क्वेश्चन करने हैं, अभी चिंता मत करो, आपको डेफिनेटली आएगा तभी हम आगे बढ़ेंगे। और अच्छा आर ले लिया मैंने, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, मैंने के ही ले लिया ना सर। के ई क्या था हमारा, के ई, के ई था हमारा दस, तो जीरो पॉइंट वन माइनस में फिर करेंगे बी, बी क्या है हमारा, बी होता है वन माइनस में डीपी रेशो, डीपी रेशो अगर दे रखा है हमें तो जीरो परसेंट, मैं पूरा लिख रहा हूं, और इनटू में कर देंगे आर, और आर क्या है हमारा सर, आर है हमारा जीरो पॉइंट जीरो एट। इसको सॉल्व करते हैं सर। सर ये ये तो आ जाएगा एक, एक से मल्टीप्लाई, एक माइनस एक क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। एक मिनट, अर्निंग दस है, नहीं ये माइनस करेंगे तो क्या आएगा, एक ही रहेगा ये, और ये जीरो हो जाएगा, पूरा जीरो नहीं होना चाहिए। एक मिनट, पे आउट रेशियो है हमारा ये, चलिए चलिए, नहीं वन नहीं, ये हंड्रेड लेना पड़ेगा। देखिए ध्यान दीजिए, पहले मैं इसको समझा दूं, यहाँ फिर कंफ्यूजन ना हो जाए बाद में, पहले समझा देते हैं। चलिए पहले कुछ एग्जाम्पल ले लेता हूँ तो मैं वहाँ जा पाऊँगा, या एक काम करता हूँ, मैं इसको समझाने से पहले मैं एक दूसरा क्वेश्चन ले लेता हूँ। एक मिनट रुकिएगा, दूसरा क्वेश्चन ले लेते हैं। मैं जीरो परसेंट को हटा के।